इन्हों ने शरुवात करी बतार स्टन्ट हेरोईन एक्शन फिल्मों में काम करते करते ये बन गई बहतरीन रोमैंटिक हेरोईन नाम मुम्ताज जन्म 31 जुलाई सन 1947 मुंबई में हुआ पिता का नाम अब्दुल सलीम असकरी और माता शादी हबीब आगा मातर 12 साल की उम्र में मुम्ताज ने फिल्मों में कदम रखा 60 के दशक में मुम्ताज बतार जुनियर आर्टिस्ट काम किया करती थी एक्स्टाज के छोटे मोटे रोल निभाते निभाते ये बन गई रेस्लर से हीरो बने दारा संग की हिरोईन ये किस्सा मशूर है कि दारा संग के साथ कोई भी फिल्म हिरोईन काम नहीं करना चाह रही थी और प्रिडूसर डारेक्टर परिशान थे कि कहां से हिरोईन लाएं ऐसे में डारेक्टर की नजर मुम्ताज पे पड़ी और उन्होंने दारा संग जी से कहा क्या ये हिरोईन चलेगी इस पर महान रेसलर ने बोला कि मुझे अपनी फिल्म से मतलब है हिरोईन आप कोई भी रखें और यू मुम्ताज एक्स्ट्रा से बन गई हिरोईन दारा सिंग जी के साथ इनकी फिल्मे रहीं बॉक्सर, सैंसन, तार्जन, किंग कॉंग और इस तरह मुम्ताज के उपर एक लेबल लग गया कि ये सिर्फ एक्शन हिरोई के साथ ही काम कर सकती हैं घौर करने वाली बात यह है कि वो दोर रोमेंटिक फिल्मों का दोर था ऐसे में कोई भी बड़ा प्रेडिउसर और बड़ा हीरो मुम्ताज के साथ क्यों काम करता और धीरे धीरे सपोर्टिंग रॉल्स करते हुए मुम्ताज ने अपनी जगा मेंस्ट्रीम रोमेंटिक सिन तुम्जे आजमाने की कोशिश नगर मैं तेरे इश्ग में मरना जाओ कहीं तुम्जे आजमाने की कोशिश नगर मैं तेरे इस बीच ये बाते भी मशूर हुई कि शम्मी कपूर और मुम्तास के बीच गहरा प्रेम संबंद बन गया है ये बात भी मशूर हुई कि शम्मी साहब और मुम्तास जी शादी करने वाले थे पर ये शादी क्यों नहीं हुई इसकी वज़ा मुम्तास ने कई सालों के बाद बताई कि शम्मी साहब चाहते थे कि मुम्तास घर पे रहें और फिल्मों से सन्यास ले लें पर यह वो वक्त था जब मुम्ताज धीरे धीरे सफलता के शिखर को छू रही थी और इन्हों ने शमीर सहाब से शादी का प्रस्ताव ठुगरा दिया पर अभी भी मुम्ताज की करणों से सूपर स्टार्डम बहुत दूर था ऐसे में हिंदी फिल्म इंडस्ट्री के पहले सूपर स्टार राजेश खना ने इनका हाथ थामा फिल्म दो रास्ते में इनकी जोड़ी सूपर हिट हो गई और उसके बाद इन दोनों ने एक साथ एक के बाद एक आठ सूपर हिट फिल्म्स दी वक्त ने ऐसी करमट ली कि वो मुम्ताज जो फिल्म गहरा दाग में राजिंदर कुमार की बहन का रोल कर रही थी वही मुम्ताज फिल्म टांगे वाला में राजिंदर कुमार की हिरोईं बन गई ये किस्सा भी मशूर है कि लेजंडरी एक्टर शशी कपूर ने मुम्ताज के साथ काम करने से इंकार कर दिया था ये कहा था कि ये तो स्टंट फिल्मों की हिरोईन है मैं क्यों इनके साथ काम करूँ फिर वो दौर आया जब राजेश खन्ना बड़े बड़े हीरोस को चित कर रहे थे और इससे शशी कपूर भी अचूते नहीं रहे और शशी साहब ने मुम्ताज जी से बहुत गुजारिश की कि वो उनके साथ एक फिल्म में काम करे शुरुआत में मुम्ताज ने मना कर दिया पर बाद में कहा ठीक है मैं आपके साथ काम करूंगी और फिल्म चोर मचाई शोर में इनके काम को बहुत सा रहा गया और ये फिल्म शशी कपूर के लिए सुपर हिट साबित हुई मुम्ताज ने 15 साल लंबे करियर में 108 फिल्मों में काम किया और सन 1970 के फिल्म खिलोना के लिए इन्हें बेस्ट अक्रिस का आवाड भी दिया गया मुम्ताज जी की जोड़ी धरमेंदर साहब के साथ खूब जमी फिरोजखान साहब के साथ संजीव कुमार और विस्वजीत के साथ ही मैं भी तेरे साथ हूँ दिल भी तेरे साथ जाहे जब आजा जन्ना लेके बाराद जिति जिति आजा चलना लेके बाराद मेरे पास कोठी है नकार सजनी अड़का है तेरा दिलदार सजनी पूटी बंगला ला मुझी कार चाहिए दिल दार चाहिए जल फिर चलिये सोणिये निपलिये दिल की दुनिया बसाएंगे ओ बुल बुल जहां तक कि एवर ग्रीन लेजनरी देवानन साहत के साथ ही मुम्ताज जी का काम बहुत सा रहा गया और सन 1994 में जब मुम्ताज सभलता के शिकर पे राच कर रही थी मयूर माध्वानी से शादी कर फिल्मों से दूर चली गई हाला कि शादी के बारा साल के बाद इन्होंने फिर फिल्मों में वापसी की कोशिश की पर वो फिल्म आधियां चली नहीं और फिर मुम्ताज ने फिल्मों से पर्मनेंटली रिटायमेंट ले ली मुंताज जी की दो बेटियां है नताशा और तान्या जिनमें बेटी नताशा की शादी फिरोस खान के बेटे फरदीन खान से हुई मुंताज हमेशा से एक फाइटर रही और वो बक्त आया जब मुंताज को कैंसर जैसी जानलेवा बिमारी ने घेर लिया था पर मुंताज ने कैंसर को माद दी सन 1996 में इन्हें लाइफटाइम अचीब्मेंट अवार्ड से नवाजा गया था मुंताज उन हिरोईन्स में से हैं जिन्होंने हिंदी सिनेमा का ब्लेक और दोर देखा जिन्होंने बतौर जूनियर आटिस्ट काम किया और उसके बाद ये बन गई सूपर स्टार हिरोईन भारती सिनेमा के इतिहास में मुंताज जी का नाम हमेशा अमर रहेगा आरत का दिल जाने नहीं आप हमें पहचाने नहीं छोडो छोडो हम भी सयाने है हमारे सिवा तुम्हारे और कितने दिवाने है बॉलीवुट की लेटिस्ट ख़बरें और गॉसिप के लिए लॉग आन करें facebook.com slash ultra hindi और twitter.com slash ultra hindi पर